Hello students, welcome to the part third of theories of international trade. तो आई जस्ट होप स्टूडेंट्स यहाँ तक का जो पोर्शन हमने अभी तक पढ़ा था वो आपने रिवाइज कर लिया होगा। तो अगर मैं एक बार समराइज करूँ कि यहाँ तक हमने क्या पढ़ा, जितने भी डिफरेंट डिफरेंट इंटरनेशनल ट्रेड को लेकर के थ्योरीज है, ठीक है, वो हमने पढ़ा, ठीक है, चाहे वो कंपैरेटिव कॉस्ट एडवांटेज हो, एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज हो, हेक्सर ओलिन थ्योरी का भी काफी पोर्शन हमने कवर कर लिया था। तो जैसा कि मैंने कहा था लास्ट क्लास में, लास्ट लेक्चर में, कि जो रिमेनिंग पोर्शन है हेक्सर ओलिन थ्योरी का वो हम कवर करेंगे। तो आज की वीडियो में उसी के बारे में बात करते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं फिर। तो सबसे पहले मैं जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस के बारे में बताया गया था, तो पहले उसके बारे में पढ़ते हैं। According to general equilibrium theory, जैसा कि मैंने आपको थोड़ा सा ब्रीफ किया भी था कि जनरल इक्विलिब्रियम थ्योरी के अंदर, जनरल इक्विलिब्रियम थ्योरम के अंदर क्या होता है, हम एक फैक्टर मार्केट को कभी स्टेबल करने की नहीं सोचते। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर कार इंडस्ट्री है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की डिमांड कम हो जाएगी, तो एक पार्शियल इक्विलिब्रियम थ्योरी क्या कहेगी कि सिर्फ और सिर्फ किसी तरीके से वापस से ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की डिमांड जो है उसे वो क्या कर दो, वापस क्रिएट कर दो। बट अगर मैं बात करता हूं जनरल इक्विलिब्रियम की, तो यहां पे थ्योरी क्या सजेस्ट करती है कि सिर्फ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को स्टेबल करके कुछ नहीं मिलेगा, आपको ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के साथ जो रिलेटिव बाकी इंडस्ट्रीज है उनको भी क्या करना पड़ेगा, स्टेबल करना पड़ेगा, right. So according to the general equilibrium theory of value, relative prices of commodities are determined by demand for and supply of them, right. तो जो प्राइसेस है वो किस पर डिपेंड करेंगे, वो डिपेंड करेंगे स्टूडेंट्स हमेशा आपके प्राइसेस और सॉरी डिमांड और सप्लाई पे। The relative prices of commodities is determined by demand and supply are equal to average cost of production in the long run under the competitive conditions. वो कह रहे हैं कि जो relative prices आते हैं commodities के, ठीक है, जो demand supply से बनते हैं, वो किसके बराबर होते हैं हमेशा, average cost of production के, ठीक है। आगे क्या कहा है, this cost of production of a commodity depends upon the prices paid for the factors of production. Of course जो भी आप मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ रही है, मतलब अगर किसी चीज को बनाने में मेरे को कोई कॉस्ट आ रही है, तो जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मेरे को स्टूडेंट्स आएगी वो कैसे आएगी, that is very easy to understand कि मेरे को कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आती है डिपेंडिंग ऑन कि मेरे को हर एक फैक्टर, चाहे वो लैंड हो, ठीक है, चाहे वो लेबर हो, चाहे वो कैपिटल हो, चाहे वो एंटरप्रेन्योर हो, ठीक है, जो भी मेरे पास फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उसके लिए मैंने कितना प्राइस पे किया, तो जिनके लिए मैंने जो प्राइस पे किया है उसके बेसिस पे मेरे पास क्या आएगा, उसके बेसिस पे मेरे पास प्राइसेस आएंगे। आगे factor prices in turn determine the incomes of the factor supplier and hence the demand for goods. वो क्या है, जो फैक्टर प्राइसेस होते हैं वो क्या करते हैं, वो इनकम डिसाइड करेंगे, क्योंकि आप जो इनको एक तरीके से अपने पार्ट पे कॉस्ट दे रहे हो, एक्सपेंडिचर कर रहे हो, वो आपके पार्ट पे एक्सपेंडिचर हुआ, बट रिसीव करने वाले के पार्ट पे क्या बन जाएगा, वो इनकम बन जाएगा। ठीक है, तो वो इनकम बन जाएगा। तो जब वो इनकी इनकम बनेगा, मतलब रेंटल फॉर्म में जो टेनेंट है, जो सॉरी लैंडलॉर्ड है, उसको इनकम आएगी, लेबर को वेजेस की फॉर्म में इनकम आएगी, तो जो इनकम इनके पास आएगी वही तो ये गुड्स एंड सर्विसेज पे स्पेंड कर पाएंगे, right. So factor prices in turn determine the income of the factor supplier and hence the demand for goods. तो जैसी जैसी आप अपनी कंट्री में इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे उसी अकॉर्डिंगली आपकी कंट्री के अंदर क्या होगा, डिमांड क्रिएट होगी। दस, trade is mutual interdependence between prices of commodities and productive factors. वो कह रहे हैं इसी वजह से जो ट्रेड होता है वो सिर्फ इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि आपका जो, अ, कमोडिटीज का प्राइस है वो क्या होगा, वो इस बात पे भी डिपेंड करता है कि जो उनके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनका प्राइस क्या है, right. Further exchange of commodities and factors depend on their demand. This is how general equilibrium theory of value explains prices of commodities and factors among different individuals, regions और कंट्री। तो कह रहे हैं इसी वजह से अगर हम बात करते हैं इस थ्योरी की, तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग हमें क्या पता चलता है कि हर एक चीज कनेक्टेड है। तो जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस के अंदर आप सारी जो कनेक्टेड चीजें होती हैं उनके इक्विलिब्रियम की बात करते हो। सो, वो कह रहे हैं कि जो the Heckscher Ohlin theory can be explained in the form of two theorems, दो थ्योरम्स के फॉर्म में एक्सप्लेन करेंगे जो हमने लास्ट क्लास में थोड़ी सी बात भी की थी। ठीक है, पहला हमने क्या कहा है, पहला हमने बात किया कि भाई जो पैटर्न ऑफ ट्रेड जो है वो उसको प्रिडिक्ट करने वाली बात, और दूसरी वाली बात क्या है हमारे पास, जो फैक्टर प्राइस इक्वलाइजेशन है, मतलब जो भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनका प्राइस इक्वलाइज कैसे होगा उसके बारे में बात करेंगे, राइट। चलो, तो पहले हमें ये दे रखा है कि the Heckscher Ohlin theory states that a nation will export the commodities whose production requires more or intensive use of the nation's relatively abundant and cheap factor. ध्यान से समझना स्टूडेंट, वो कह रहे हैं कि एक नेशन एक्सपोर्ट क्या करेगा, एक nation will export the commodities, वो कमोडिटीज को एक्सपोर्ट करेगा whose production requires more or intensive use of the nation's relatively abundant, मतलब वो चीजों की प्रोडक्शन जो कंट्री को बहुत, मतलब बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा मेहनत करके नहीं, ठीक ठाक मेहनत करके मिल जाता है, लेकिन किसमें, वो चीजें जो रिसोर्सेज अबंडेंट है, मतलब नेशन के पास सफिशिएंट मात्रा में है और नेशन को उनको बनाने के लिए जो फैक्टर्स रखते हैं वो भी चीप है। अब एक बात सोचो ना, किसी चीज को मेरे को एक्सटेंसिवली रिसर्च करके बाद बनाना पड़ता है, वो जी वो भी जो बहुत रेयर है, उसके बाद उसके फैक्टर्स भी महंगे हैं, तो मेरे को इतना जब महंगा प्रोसेस पड़ेगा तो ऐसी चीजों को मैं एक्सपोर्ट कर ही नहीं पाऊंगा, राइट। तो हम हमेशा कोशिश करते हैं उन चीजों को एक्सपोर्ट करने की जो मैं कंपैरेटिवली अबंडेंस में बना सकता हूं और चीप। एंड इंपोर्ट क्या करेगा, whose production requires the intensive use of the nation's relatively scarce and expensive factor. और इंपोर्ट क्या करेगा, मतलब जहां पे उसको पता है कि मेरे पास जो स्केर्स रिसोर्सेज है, ठीक है, उन रिसोर्सेज को, और वो भी ऊपर से एक्सपेंसिव है, तो अगर मैं अपनी कंट्री में उन रिसोर्सेज को एक्सेस कर भी लूं, ठीक है, तो भी वो मुझे बहुत मेहनत से, बहुत मुश्किल से मिलेगा, ऊपर से महंगा पड़ेगा। तो it would be a better thing कि मैं उस चीज को क्या कर लूं, दूसरे देशों से इंपोर्ट कर लूं, right. So in other words, the nation that has labour in abundance shall produce labour intensive commodities. एक नेशन जो कि क्या है, जिसके पास बहुत लेबर है, लाइक चाइना हो गया, लाइक इंडिया हो गया, तो ये वो कंट्रीज है जहां पे क्या होता है, अबंडेंस में लेबर है, बहुत लेबर है। तो ये क्या करेगा, ये लेबर इंटेंसिव कमोडिटीज को प्रोड्यूस करे एंड एक्सपोर्ट्स इट्स सरप्लस। तो जो भी तुम्हारे पास सरप्लस है वो तुम एक्सपोर्ट कर दो। It will import the capital intensive commodity from a capital abundant nation in exchange. और जो भी तुम्हारे पास कैपिटल की कमी है, मतलब मशीन्स की, हाईटेक चीजों की कमी है, वो तुम क्या कर सकते हो, उन देशों से मंगवा सकते हो जिनके पास कैपिटल अबंडेंस के अंदर है। तो ये सिंपल सा एक मॉडल है, राइट। देखो यहाँ पे हमें दिया हुआ है Heckscher Ohlin theorem points out points out all the possible reasons for the difference in the relative price commodity prices among nations. It is a difference in relative factor abundance or factor endowments which determines the comparative advantage and international trade. वो कह रहे हैं कि देखो हेक्सर ओलिन थ्योरी जो है उसने क्या किया, वो सारे के सारे पॉसिबल डिफरेंसेस बताए किसके अंदर, एक तो relative commodity prices among nations, मतलब एक नेशन से दूसरे नेशन में जो कमोडिटी के प्राइसेस है उनमें क्या डिफरेंस है। It is a difference in relative factor abundance or factor endowments which determines the comparative advantage and international trade. वो कह रहे हैं कि मेनली ये चीज ये समझाना चाहती है कि जो रिलेटिव प्राइसेस जो डिफर करते हैं वो किस पर डिपेंड करते हैं कि कोई भी जो फैक्टर है या मतलब कोई भी जो कमोडिटी है या उसको बनाने वाले जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वो पर्टिकुलरली किसी कंट्री के अंदर किस स्केल पे अवेलेबल है। तो जितना ज्यादा वो अवेलेबल होंगे बेस्ड ऑन that आपको कंपेरेटिव उस चीज को बनाने में अपने देश में या दूसरे देश में बनाने में क्या मिलेगा, फायदा मिलेगा, राइट। तो ये हमारे पास पॉइंट आ गया। आगे देखो हमें क्या कहा है, this is the reason why Heckscher Ohlin model is referred to as factor proportions. Why factor proportions या फैक्टर एंडोमेंट थ्योरी? क्योंकि यहाँ पे हम सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइसेस की बात नहीं कर रहे, यहाँ पे हम गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइसेस के साथ साथ वी आर टॉकिंग अबाउट जो मेरे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनके प्राइसेस भी, राइट।
Unlike the classical economists who simply assumed comparative advantage to be the basis of trade, the Heckscher-Ohlin theorem explains the reason of this comparative advantage among the firms. That is, the difference in the relative factor abundance and prices. It is the cause of the pre-trade difference in relative commodity prices between two nations. Variation in productive, uh, factors is thus cause of inter-regional specialization and trade, as differences in individual aptitudes are the cause of exchange between individuals. ठीक है, तो वो कह रहे हैं कि देखो इसमें क्या है कि हमें क्या समझना पड़ेगा कि जो भी इनके प्राइसेस का जो वेरिएशन है वो स्पेशलाइजेशन की वजह से हो वो या फिर अवेलेबिलिटी की वजह से हो, वो मेन तय करेगा कि कंट्रीज आपस में ट्रेड कैसे करेंगे। Ohlin starts by pointing out the obvious similarity between individual specialization of division of labor. Hopefully division of labor आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट, ये हमेशा से पढ़ते आ रहे हो अपना, मतलब मैनेजमेंट के अंदर भी आपने पढ़ा है, इकोनॉमिक्स में भी आपने पढ़ा है। Division of labour nothing means specialization, मतलब जब मैं काम लेबर को काम डिवाइड करता हूँ based on their skills, expertise, past expenses, experiences, जिससे कि स्पेशलाइजेशन हो सके, right. And inter regional specialization in production. This is just as, just as individuals specialize in some line of economic activity according to their ability or aptitudes, right? तो कह रहे कि ये सिंपली क्या है कि मतलब जैसे अब मेरे को है, मैं इकोनॉमिक्स, मैनेजमेंट, इंटरनेशनल ट्रेड इस पे स्पेशलाइज्ड हूँ, तो अगर मैं यही काम करूंगा तो मेरे लिए बेटर रहेगा, है ना, क्योंकि फिर मैं कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा लोगों को केटर करके अपनी सर्विसेज एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। तो वो यही सिंपल है। As a result both individual social production is maximized. अगर तुम एक ऐसे पर्सन से कोई भी काम करवाओगे जिस काम में वो एक्सपर्टीज रखता है, स्पेशलाइज्ड है, तो उससे उसका तो फायदा है ही, सोसाइटी का भी फायदा। देखो उसका फायदा कैसे है, क्योंकि अगर मैं स्पेशलाइज्ड हूं काम में तो उस काम में मेरा मन लगेगा, और क्योंकि उस काम में मेरा मन लग रहा है तो मैं उस काम में बेटर परफॉर्म करके अच्छा अर्न कर सकता हूं। एक काम जो मुझे नहीं आता लेकिन just for the sake of money मैं करने भी लग जाऊं, तो स्टूडेंट्स प्रॉब्लम क्या आएगी कि वो कुछ टाइम तक तो चलेगा, but in the long picture, in the long run वो मतलब स्टेबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि आता ही नहीं, तो कितने चैलेंजेस फेस करते वो आप काम करोगे। लेकिन अगर वही वो काम अगर आपको आता है, ठीक है, तो आप उस काम को एंजॉय करोगे। एंजॉय करने के साथ साथ क्योंकि इस काम में आपको आता है तो गलतियों के चांसेस कम है, तो you will be likely to be hired by most of the people. दूसरी बात, और सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि वो काम मुझे आता है तो सोसाइटी के साथ जस्टिफिकेशन होगी ना कि अगर मैं आपसे मनी लेकर के आपको वो काम करके दे रहा हूँ जिसको मेरे को स्पेशलाइजेशन है, तो ये आपके लिए बेटर चीज रहेगी, राइट। सो आगे देखो क्या लिखा हुआ है, similarly different regions endowment with different types of productive agents specialize in producing those goods and services for which their productive factors are more suited. तो वो कह रहे हैं कि डिफरेंट रीजन में जो डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्टिव एजेंट्स होते हैं, रिसोर्सेज होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज को स्टूडेंट्स प्रोड्यूस करते हैं जो उनके हिसाब से बेटर सूटेड होगा। In this way, trade between individuals or between regions and countries is based on the fundamental fact that there are differences in the factor endowment. तो कह रहे हैं इसी तरीके से हमें यहाँ से एक बेसिस मिला, और वो बेसिस क्या मिला कि जो ट्रेड होता है या इंडिविजुअल रीजन्स के बीच में हो, कंट्रीज के बीच में हो, उसके पीछे जो सबसे इंपॉर्टेंट वजह है वो क्या है, फैक्टर एंडाउमेंट, कि कोई भी फैक्टर किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में किस हिसाब से अवेलेबिलिटी रखता है। Finally, the classical theory of international trade has been replaced by the modern theory developed by Heber, uh, Haberler, Heckscher, Ohlin and several others. वो कह रहे हैं कि फिर फाइनली क्या हुआ कि जो ये क्लासिकल थ्योरी जो हम एकदम इंटरनेशनल ट्रेड की पढ़ते आ रहे थे वो मॉडर्न थ्योरी से रिप्लेस कर दी गई, राइट। चलो अब जरा हम General Equilibrium Framework की बात करें। The general equilibrium model under the Heckscher-Ohlin theory shows that the economic factors jointly determine the prices, the price of final commodities that are understand from the chart 3.1. Just a second student, मैं आपको ये चार्ट यहाँ पे देखता हूँ बना है नहीं बना, मेरे को आपको चार्ट बना करके फिर ये कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूँ। चलो देखो हमारे पास क्या दिया हुआ है। सबसे पहले स्टूडेंट्स हमें दिया हुआ है कमोडिटी प्राइसेस, ठीक है। तो पहले हमारे पास क्या दिया हुआ है, कमोडिटी प्राइसेस। अब ये कमोडिटी प्राइसेस जो है इन टर्न, ठीक है, वो कैसे आया कि आपको इसके फैक्टर प्राइसेस कितने के पड़े, as we have just discussed earlier कि मेरे को जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वो कितने के पड़े, उसके हिसाब से मैं अपने कमोडिटी प्राइस साइज करूंगा। अब ये जो फैक्टर प्राइसेस है वो किसके डिपेंड ऊपर डिपेंड करेंगे, वो डिपेंड करेंगे डिराइव्ड demand for factors. अब स्टूडेंट्स बात यह है कि डिराइव्ड डिमांड का मतलब क्या होता है। डिराइव्ड डिमांड का मतलब सिंपली होता है कि किसी भी चीज के डिमांड तब करना जब उसका मतलब कोई मेन चीज की रिक्वायरमेंट है तो उस चीज के डिमांड क्रिएट होनी। जैसे एक एग्जांपल लो दैट, uh, आपको एक थ्री पीस चाहिए। अब आपको क्योंकि थ्री पीस बनवाना है अपने लिए या टू पीस बनवाना है अपने लिए, आपके फ्रेंड की मैरिज आ रही है, आपके घर में कोई फंक्शन है या आपका खुद का पर्सनली कोई फंक्शन है, तो अगर ऐसा कोई भी फंक्शन है और आप टू पीस या थ्री पीस सिलवाना चाहते हो तो आप कपड़े की डिमांड करोगे ना। तो जो भी थ्री पीस या टू पीस का कपड़ा है उसकी डिमांड क्या होगी, डिराइव्ड डिमांड, क्योंकि मैं उस कपड़े को तब लेना चाहता हूं जब मेरे को थ्री पीस या टू पीस की रिक्वायरमेंट है। डायरेक्टली मैं कभी उस कपड़े को जाके सिर्फ कपड़ा लेकर के नहीं आऊंगा क्योंकि मेरे को उस कपड़े से किसी तरह का कोई यूसेज फुलफिल नहीं होता, कोई रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं होती। सिमिलरली अब समझो ऐसे कि अगर आपको घर बनाना है तब आप ईंट और सीमेंट जैसी चीजों की रिक्वायरमेंट करोगे, घर नहीं बनाना तो ऐसे थोड़ी ना कि कोई ऐसा, हाँ, अगर कोई वियर्ड शौक है तो एक अलग बात है कि आपको बड़ा मजा आता है ईंट और पत्थर इकट्ठे करने में, ईंट पत्थर सीमेंट इकट्ठे करने में। तो मतलब घर चाहिए तो मैं क्या करूंगा, तो मैं अपना जो फैक्टर्स है उसके, मतलब जो घर चाहिए तो उसके जो बनाने वाले फैक्टर्स है उनकी डिमांड तब करूंगा, ठीक है। अब ये जो डिराइव्ड डिमांड फॉर फैक्टर्स है वो किस पे डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करेगा डिमांड फॉर वही जो मैंने आपसे कहा फाइनल कमोडिटीज, कि भाई जो फाइनल कमोडिटीज है उनकी क्या डिमांड है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि डिराइव्ड डिमांड कैसी रहेगी, ठीक है। क्योंकि अब देखो शादियों का जब सीजन आता है तो उस टाइम पे उन सब चीजों की डिमांड बढ़ जाती है, तो उस केस में जो हमारे पास रिक्वायरमेंट होती है, मतलब जो फाइनल कमोडिटीज को लेकर रिक्वायरमेंट होती है वो क्या हो जाती है स्टूडेंट्स, वो बढ़ जाती है, राइट। अब फाइनल प्रोडक्ट का वो कह रहे हैं कि फाइनल प्रोडक्ट की जो रिक्वायरमेंट है वो किसके बेसिस पे डिपेंड करेगी, वो तो मल्टीपल फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, जिसमें से एक taste and factor, taste and preferences भी एक फैक्टर आता है, ठीक है। इसके अलावा वो कह रहा है कि और जो ये डिमांड है वो और किस पे डिपेंड करेगी, वो डिपेंड करती है डिस्ट्रीब्यूशन डिमांड। आप जानते हो ना, लाइक आपने डेफिनेटली पढ़ा होगा जब आप अपने माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ रहे होंगे इलेवेंथ स्टैंडर्ड में कि factors determining demand for a commodity, है ना। तो ये वही बात है कि भाई मेरी कोई भी फाइनल कमोडिटी की डिमांड जो है वो किन किन फैक्टर पे डिपेंड करेगी, तो टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस हो गई उस पर डिपेंड करेगी, और distribution of ownership of factors of production, और you can say distribution of इनकम, है ना। आप जो अपने फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनको इनकम कैसे दे रहे हो उस पर डिपेंड करेगा डिमांड। देखो अभी बहुत सिंपल सा मॉडल स्टूडेंट अगर आप समझ के देखो तो हम कहना ये चाह रहे हैं बार बार कि मान लो कि फिलहाल एक फैक्ट्री है, ठीक है, और इस फैक्ट्री के अंदर, इस फैक्ट्री के जो लैंड है वो एक हाउस होल्ड ने सप्लाई करी, उसके पास से ये लैंड आई, ठीक है। फिर पास में ही एक छोटा सा गाँव है, वहाँ पे कुछ लोग रहते हैं, ठीक है, मतलब ऑफ कोर्स ये हाउस होल्ड भी वहीं का है, तो वहाँ पे गाँव में क्या है, कुछ लोग रहते हैं, तो उन लोगों से क्या मिली, लेबर मिल गई, ठीक है, और उसी गाँव के जो थोड़े बहुत अमीर से लोग हैं, ठीक है, उन आ, लोगों ने क्या करा, उस बिजनेस वाले पर्सन को कुछ अमाउंट दे दिया इन्वेस्ट करने के लिए, और बिजनेसमैन ने खुद सब कुछ मैनेज कर लिया। तो ये एक गाँव है, एक गाँव में एक फैक्ट्री है, वो ऐसे चल रही है। अब एक बात सोच के देखो, ये फैक्ट्री जितना भी प्रोड्यूस करेगी उस प्रोडक्शन के हिसाब से ये क्या करेगी, ये अपने सभी लोगों को इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन करेगी कि भाई तू हाउस होल्ड, तुमने मेरे को लैंड दी थी तो ये रेंट बनता है, आप ले लो, तुम्हारे यहाँ से लेबर आए थे तो आप ये वेजेस ले लो, तुमने मुझे कैपिटल दिया था तो तुम इंटरेस्ट ले लो, और एंटरप्रेन्योरशिप के बदले मैं तो प्रॉफिट रख लूँगा। तो इनके पास जो इनकम्स आएँगी, इन इनकम्स को फर्दर स्टूडेंट्स क्या किया जाएगा, इन इनकम्स को फर्दर मतलब यूज किया जाएगा फॉर द कंजम्पशन पर्पस, क्योंकि फैक्ट्री ने जो बनाया वो कंज्यूम कौन करेगा, वो यही लोग। तो अगर फैक्ट्री बेटर रिटर्न्स देती है, मतलब अच्छी डिस्ट्रीब्यूशन करती है इनकम का अपने फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में, तो people will be having more income. More income का मतलब है कि उनके डिमांड उसके अकॉर्डिंग ही की जाएगी। अच्छा, अब जो कमोडिटी प्राइसेस है, एक हमें एंगल दे रखा है वो सप्लाई साइड वाला है, तो डिमांड साइड वाला हो गया। एक वो कह रहा है कि किस पे डिपेंड करता है, पहली बात टेक्नोलॉजी पे। ऑफ कोर्स आपका पूरी तरीके से कमोडिटी का प्राइस आपके टेक्नोलॉजी पे डिपेंड करेगा। The better and more advance technology you will use, ठीक है, तो बल्क प्रोडक्शन की वजह से, अच्छी टेक्नोलॉजी की वजह से उसका प्राइस कंपेरेटिवली क्या हो सकता है, कम, राइट। तो टेक्नोलॉजी की वजह से, और ये जो फैक्टर प्राइसेस है, मतलब कि वो लेबर का प्राइस कितना होगा, हाउस मतलब लैंड का प्राइस कितना होगा, कैपिटल का प्राइस कितना होगा, वो डिपेंड करेगा किसके ऊपर, एक और फैक्टर के ऊपर, which is called supply of factors. क्योंकि मुझे ये भी तो देखना पड़ेगा ना, डिराइव्ड डिमांड तो ठीक है, लेकिन फैक्टर की सप्लाई कितनी है। अब जाहिर है आपने ये बातें सुनी कहीं ना कहीं डेफिनेटली होगी कि कई बार स्टूडेंट्स होता क्या है कि ना, जो भी चीज हम डिमांड कर रहे होते हैं, जैसे मान लो एक, एक एग्जांपल लेके चलता हूँ कि जैसे ही ये वेडिंग सीजन वगैरह आता है तो उस टाइम पे क्या होता है, ये जो लेबर की रिक्वायरमेंट है बहुत बढ़ जाती है दर्जी वगैरह की। तो आप किसी भी उसके पास जाओ, जो लोग इस तरह के वेडिंग की जो भी ड्रेसेस होते हैं वो तैयार करते हैं, चाहे ब्राइड के लिए चाहे ग्रूम के लिए, वही बोलेंगे सर अभी नहीं दे पाएँगे क्योंकि लेबर शॉर्टेज चल रही है, लेबर नहीं है। तो कहीं ना कहीं लेबर शॉर्टेज है तो फिर जो फैक्टर प्राइसेस है वो क्या हो जाएँगे, बढ़ जाएँगे किसी भी केस में, राइट। तो ये हमारे पास दिया हुआ है, ठीक है।
तो यही हमें बोला हुआ है, देखो as uh, can be seen in lower right hand corner of chart 3.1, the distribution in the ownership for factors of production, that is the distribution of income, and the taste together determine the demand for the commodities, right? This demand for final commodities determines the derived demand for the factors of production. वो जो डिमांड है कमोडिटीज की वो डिपेंड करेगी किसके ऊपर, कि आपकी जो डिराइव्ड डिमांड है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की। The factors of production along with their supply determine the price of these factors of production under the perfect competition. वो कह रहे हैं कि फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की जो डिमांड है और जो सप्लाई है दोनों मिलके क्या करेंगे, इन फैक्टर्स जो है इनका प्राइस डिसाइड करेंगे। The price of factors of production with the given level of technology determine the price of the final commodities. वो कह रहे हैं इन दोनों के प्राइसेस की वजह से फाइनल कमोडिटी के प्राइसेस डिसाइड होंगे। Further, the difference in the relative commodity prices between nations determine the comparative advantage and pattern of trade. अब वो कह रहे हैं कि ये एक पैटर्न तो सब में सेम चलेगा, लेकिन जो कंट्रीज टेक्नोलॉजी के हिसाब से यूसेज करेंगी उसकी वजह से जो कमोडिटी के प्राइसेस है वो कंट्री टू कंट्री क्या कर सकते हैं, वेरी कर सकते हैं, प्लस इन अवेलेबल कंडीशंस के बेसिस पे वेरी कर सकते हैं, right. Of all the forces working together, the Heckscher-Ohlin theorem isolates the difference in the physical availability of factor of production among nation with the given taste and technology. वो क्या है कि जो सारे फैक्टर को साथ में लिया, हेक्सर ओलिन थ्योरी जो है वो क्या कर रही है, वो आइसोलेट कर रही है किसको, difference in the physical availability of factor of production among nation with the given state, uh, taste and technology. वो क्या है कि वो आइसोलेट कर रही है कि भाई जो सप्लाई है, ठीक है, सप्लाई और टेक्नोलॉजी और टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस के बीच में वो एग्जिस्ट कर रहा है। This is used to explain the difference in relative commodity prices and trade among the nation. Ohlin assumed that equal taste among nations give rise to similar demand, क्योंकि उसने उस चीज को डिस्टिंग्विश नहीं किया ना। एक कंट्री में किसी चीज के टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस, मतलब किसी चीज की डिमांड डिफरेंट हो सकती है, जबकि दूसरी कंट्री में डिफरेंट हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन कि कौन सी कंट्री है, right. So thus it is a difference in the supply of various factors of production in different nation that is the cause of different relative factor prices in different nations. वो क्या है कि जो it is a difference in supply of various factor of production, किसी भी कंट्री के अंदर किसी भी एक फैक्टर की सप्लाई कितनी है, इसकी वजह से पता चलेगा कि उनके रिलेटिव प्राइसेस में क्या डिफरेंसेस आएँगे, राइट। क्योंकि कोई चीज कहीं पे अबंडेंस में है, कोई चीज कहीं पे जो है वो स्केर्सिटी में। Finally, the technology but different factor prices lead to different relative commodity prices and trade among nations. Heckscher-Ohlin model does not require taste, distribution income and technology be exactly the same in two nations. वो कह रहे हैं कि हेक्सर-ओलिन थ्योरी ने ये बात सही कही कि वो ये नहीं कह रहे कि टेस्ट जो है या इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन जो है या टेक्नोलॉजी हर कंट्री में सेम होगा, बट अगर आप देखो तो हमेशा अलग होगा। और प्रैक्टिकल वर्ल्ड में स्टूडेंट्स ऐसा ही होता है। प्रैक्टिकल वर्ल्ड की अगर आप बात करें तो वहां पे हर कंट्री का टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस अलग है, हर कंट्री के पास नेचर की वजह से रिसोर्सेज अलग होते हैं, और हर कंट्री ने अपने अपनी जर्नी के अंदर जो टेक्नोलॉजी है वो एक डिफरेंट लेवल पर परफॉर्मेंस दी है, राइट। चलो एक बार इसे यहां तक रीड करो, फिर आगे बात करते हैं। आप फैक्टर प्राइसिंग थ्योरम पढ़ो। ओके, तो factor pricing price equalisation theorem क्या है? Classical theorists assume that the factors of production were mobile within a country but immobile between the countries. वो क्या है, क्लासिकल थियोरिस्ट जो है वो इस बात को मानते हैं कि जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनमें मोबिलिटी है, मतलब वो मूव कर सकते हैं within a country but immobile between the countries, लेकिन कंट्रीज के बीच में मूव करना उनका मुश्किल है। However, Ohlin agreed, uh, argued that factor moved only in restricted manner within a country. वो कह रहे हैं ये माना जाता है कि जो कंट्री के अंदर भी फैक्टर की मूवमेंट है वो रिस्ट्रिक्टेड होती है। अब, अब देखो एब्सोल्युटली अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया में ही आप एक जगह से दूसरी जगह इतना आसानी से मूव नहीं करते, with in the country move करना ही बहुत डिफिकल्ट होता है because you have to take into account several factors. किस स्टेट में जा रहे हो, वहां का लैंग्वेज बैरियर होगा, लैंग्वेज बैरियर के साथ साथ वहां का फूड का बैरियर होगा। So there are n number of things students जो different nations, different cities, states के अंदर भी डिफरेंट है, right. Further, there was no absolute immobility of the productive factor between the countries. Ohlin explained the obstacles to factor movements. He also stated the relation between factor and commodity movements. वो कह रहे हैं कि ओलिन ने एक्सप्लेन किया किसको, फैक्टर मूवमेंट्स की थ्योरी को, ठीक है, और उन्होंने ये भी बताया कि क्या इस पे रिलेशन है। Land and natural resources are by and large immobile. अगर वो हम बात करें कि कोई भी लैंड हो या किसी भी तरह का नेचुरल रिसोर्सेज हो, वो एक बहुत ज्यादा अबंडेंस में और पूरी तरीके से वो इमोबाइल है। Therefore the factor movements is mainly concerned with labour and capital. तो मतलब इसका मतलब जो फैक्टर मूवमेंट है वो कहां तक कंसर्न हो गया, लेबर और कैपिटल पे, क्योंकि बाकी चीजें तो मूव ही नहीं हो पाएंगी। The main problem to movement of labour and capital is psychological. The worker dislike change in occupation, जैसा कि अभी हम वही बात कर रहे थे, locality and surroundings on account of uncertainty. अब देखो ना, देखो क्योंकि हम नॉर्थ इंडिया में हैं तो बिहार, यूपी के जो लोग हैं वो दिल्ली में या आसपास के जैसे मतलब खेती के कई बार काम करने के लिए पंजाब, हरियाणा तक भी चले जाते हैं। अब पता है इसके पीछे की वजह क्या है स्टूडेंट, क्योंकि ना पूरे नॉर्थ इंडिया को ना यूनाइट कर देती है हिंदी लैंग्वेज।
ठीक है, मैं ये नहीं बोल रहा कि नॉर्थ इंडिया में रहने वाले हर इंसान को हिंदी आती है, बट अगर मेरे को लगता है, मैंने इसे सर्वे किया नहीं, बट मेरे को भी लगता है और आप भी सोच के देखो तो I think अगर नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया की अगर बात की जाए, I am not talking about more specifically north east but north portion तक की, तो अगर नॉर्थ पोर्शन तक की बात की जाएगी तो स्टूडेंट you will find कि मोर देन 90% जो लोग होंगे उनको हिंदी आती है बोलनी। गुजरात चले जाओ, the people understand Hindi, Rajasthan चले जाओ वहां पीपल अंडरस्टैंड करते हैं हिंदी, पंजाब हरियाणा में आप चले जाओ वहां भी people understand Hindi, even though including Madhya Pradesh portion as well, वहां भी लोग हिंदी अंडरस्टैंड करते हैं, बिहार में अंडरस्टैंड करते हैं, यूपी में अंडरस्टैंड करते हैं, दिल्ली तो ऑफकोर्स छोड़ ही दो, हिमाचल में उत्तराखंड में लोग अंडरस्टैंड करते हैं हिंदी को, इधर आगे की तरफ पढ़ेंगे उड़ीसा तक में भी लोग अंडरस्टैंड करते हैं, मेघालय अरुणाचल प्रदेश में भी लोग अंडरस्टैंड करते हैं, सिक्किम के कुछ पोर्शन में भी लोग हिंदी अंडरस्टैंड करते हैं। तो आप समझ रहे हो, तो इसलिए कि लेबर ना नॉर्थ में तो फिर भी मूव कर जाती है फिर भी, लेकिन यहाँ से अगर साउथ मूव करना है, साउथ को यहाँ मूव करना है साउथ के लोगों को, तो प्रॉब्लम है। आप समझो लैंग्वेज का बहुत बड़ा बैरियर है, फिर कंफर्टेबिलिटी नहीं आती क्योंकि फेस्टिवल अलग होते हैं, लोग अलग होते हैं, सोच अलग होती है, तो इसलिए साइकोलॉजिकल बैरियर तो कहीं ना कहीं इसके अंदर बहुत ज्यादा काम करता है। This, uh, psychological, this psychological aversion to change in reinforced by differences in languages, customs and social institutions. Above all these factors is the overriding consideration of financial cost of movement. Likewise, the owners of capital may feel that there is a greater risk while investing in a foreign country as they fail to supervise the capital utilization directly. एक ये डर तो रहेगा ही रहेगा। आप भी कोई भी बिजनेस यहाँ से अपने से कुछ भी दूर शुरू करोगे तो उसका सुपरविजन मुश्किल है, मुश्किल है तो उस चीज के अंदर आपको एक डर रहेगा। That is why they are generally reluctant to invest the capital in another country. तो लेबर खुद मूव नहीं करना चाहती ड्यू टू कल्चरल और आप कह सकते हो कल्चरल लैंग्वेज डिफरेंसेस जो होते हैं, ठीक है, उसकी वजह से नहीं मूव करना चाहती। और कैपिटल को मैं मूव करने के लिए थोड़ा टेंशन में आता हूँ कि किसी और कंट्री के अंदर मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, so how will be I able to recover my money. तो ये दोनों फैक्टर काम करते हैं, right. In spite of these psychological and other barriers, labor and capital move from one region to another, from one country to another, tempted by higher wages or interest rates, है ना। अब देखो है बैरियर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मूवमेंट है ही नहीं। आप साउथ इंडिया में जाएंगे तो वहां पे बहुत से नॉर्थ इंडियन काम करते हुए दिखेंगे, और क्योंकि आप नॉर्थ में ही है ज्यादातर स्टूडेंट्स, जैसा कि मैं मान रहा हूँ, तो नॉर्थ इंडिया में you will find many South Indian people who are working there. Like अगर आप दिल्ली में हैं तो दिल्ली में आप देखना बहुत से साउथ इंडियन लोग हैं, इनफैक्ट कम्युनिटीज है। कम्युनिटीज कहने का मेरा मतलब ये है कि पर्टिकुलर जो एरियाज है वो ही रिजर्व हो चुके हैं कि यहाँ पे ज्यादातर कौन लोग रहते हैं, साउथ इंडियंस रहते हैं। तो इस तरीके से, क्योंकि उनको पता है कि that they are here, they are getting higher wages, तो जहां लोगों को ज्यादा पैसा मिलेगा और कैपिटल पे ज्यादा रिटर्न मिलेगा, लोग वहीं पे इन्वेस्ट करने के लिए घूमेंगे।
Increased mobility of factors from abundant supply to regions with scarce supply will result in their in, in, uh, efficient utilization. Consequently, the volume of demand, production, trade and income rises in both the countries. It will ultimately lead to equalization of factor prices, commodity prices and stoppage of international trade. कैसे? Factor price equalization theorem is a cor-, uh, corollary to the Heckscher-Ohlin theorem, since it holds only if the Heckscher-Ohlin theorem holds true. It was given by Paul Samuelson and, uh, अगर आपने नाम सुना हो पॉल ए सैमुअल्सन, तो ये मतलब अभी तक की जो इकोनॉमिक्स की जो डेफिनेशंस दी जाती है उनमें से अब तक की जो सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट डेफिनेशन मानी जाती है वो पॉल ए सैमुअल्सन की है, विच इज ग्रोथ डेफिनेशन। चलो, and it is also referred as Heckscher Ohlin Samuelson theorem. अब क्या कहना चाहता है उस थ्योरम में? Factors of production move from the region where the price is low due to abundance, right, to the region where it is high due to scarcity. जैसे कि दिल्ली के अंदर आपको मैक्सिमम जो, आ, लोग मिलेंगे वो मिलेंगे माइग्रेटेड, है ना। दिल्ली में मैक्सिमम लोग माइग्रेटेड है। दिल्ली में प्रॉपर डिलाइट, प्रॉपर डिलाइट मतलब वो लोग जिसके एंसेस्टर्स ही दिल्ली में आके बैठ गए आज से 30 40 50 साल पहले, ठीक है, तो वो नहीं है, ठीक है। मतलब मैंने कहने का मतलब ये कि 50-60 साल पहले से दिल्ली में बैठे तो बहुत कम लोग हैं जो प्रॉपर डिलाइट होंगे, ठीक है, जिनके ग्रैंडफादर ने भी यहीं जन्म लिया, फादर ने भी यहीं, और फिर आप में से कोई ऐसा है कि आप भी यहीं पे हो। ज्यादातर लोग दिल्ली में आपको आसपास के एरिया से क्या मिलेंगे, माइग्रेटेड, क्योंकि उनकी कन-, उनके स्टेट्स में, उन स्टेट्स के अंदर अबंडेंस है लेबर का और यहाँ स्केर्सिटी है, तो अबंडेंस की वजह से वहाँ प्राइसेस कम है, यहाँ स्केर्सिटी की वजह से प्राइसेस हाई है। As a result of factor movement the supply is increased, right, and hence price, uh, price rise in the first region. The reverse happens in the second region. पहले रीजन में तो हो जाएगा, ठीक है भाई, क्योंकि सप्लाई कम थी तो आपका प्राइसेस बढ़ गया, लेकिन सेकंड रीजन में क्योंकि ज्यादा लेबर आ गई तो प्राइस कम हो जाएँगे, ठीक है। In this manner inter region mobility factor brings about an equalization. तो ये मूवमेंट चलता रहेगा, चलता रहेगा, कब तक, जब तक प्राइसेस इक्वेशन हो जाए। अब इसका बेस्ट एग्जांपल करंटली अगर समझने के लिए इंटरनेशनल बिजनेस में ही समझना है, ओ I am so sorry, Canada. आपको, आ, अगर आप ये वीडियो 2024 में अप्रैल के आसपास देख रहे हो तो उसके लिए परफेक्ट एग्जांपल है, क्योंकि आप जानते हो कि 2024 अप्रैल के अंदर कनाडा के अंदर बहुत टेंशन है। आप अगर ये वीडियो देख रहे हो तो सिर्फ फिर सर्च कर लेना साथ में बाद में कि भाई क्या टेंशन थी। तो इस टाइम पे वो खालिस्तानी का मैटर जो है वो बहुत ज्यादा उठा हुआ है, और, अ, कनाडा के अंदर इंडियन जो बच्चे हैं पढ़ने के लिए बहुत सारे चले गए, जिसकी वजह से कनाडा के अंदर पढ़ाई करना तो देखो जो है वो है, लेकिन जॉब्स मिलने में बहुत डिफिकल्टी आ रही है, क्योंकि जो उनका वेज रेट था कि हम इतना मिनिमम वेज रेट देंगे काम करने के लिए, अब जो इंडियंस बच्चे वहाँ पे जा रहे हैं काम करने के लिए वो कह रहे हैं कि हम उससे कम में भी काम करने को तैयार हैं, हमें उतना भी मत दो, कोई दिक्कत नहीं है, like we can work for lesser as well. तो ये हो जाता है, right. So when factor prices are equal there will be no movement of factors between the region. अब आज के डेट में जब लोगों को पता चल ही चुका है कि भाई कनाडा में भी इतना फायदा नहीं रहा, इनकम कम होगी, एक्सपेंडिचर वही है, तो अब कनाडा बच्चे नहीं जाना चाह रहे, अब वो कहने भाई कहीं और भेज दो। तो यही होता है, क्योंकि एक पॉइंट तक वो चीज इंक्रीज करती जाती है, इसके बाद आपको लगता है कि भाई अब नहीं, right. So instead the movement of commodities starts in its place, the greater the movement of commodities and lesser the obstacles to the trade. So the more perfect will be the equalization of commodity prices as well. If commodity prices were equal, there would have been no trade between the two regions. अगर सब कुछ सेम हो जाएगा तो फिर ट्रेड करने का फायदा ही क्या है, right? So it is thus clear that both inter-regional trade as well as inter-regional factor movements have the same effect on inter-regional price equalization. However, the increase in the of one reduces the other. An increase in trade through, uh, trade through say improvements in the means of transportation will cause greater equalization of prices of the commodities as well as productive factors. Consequently, factor payment will be reduced. क्योंकि अगर आप देखो ना, वो कह रहे हैं कि अगर मान लो आपके पास ट्रांसपोर्टेशन के मीन्स बढ़ेंगे तो इसकी वजह से होगा क्या, कमोडिटीज को पहुंचाना आसान हो जाएगा। तो जब कमोडिटी को पहचान, पहुंचाना आसान हो जाएगा तो फैक्टर पेमेंट मूव करना बंद करेंगे, तो वो चीजें कम हो जाएँगी। So on the contrary, if mobility factor rises, there will be greater harmony between the prices in the two region. This will reduce the exchange of commodities, contracting trade. जब भाई इजीली वो कह रहा है if the mobility factor rises, mobility rise करेगा तो वो वहीं पे चीजें बना देगा, तो फिर उस केस में ट्रेड का कोई बेसिस ही नहीं बचने वाला। Therefore an expansion of international trade brings about contraction of factor movements between the countries. देखो ये एक और तरीके से आप समझ सकते हो कि अगर इंटरनेशनल ट्रेड बढ़ता जाए बढ़ता जाए, मतलब मान लो कि आप इंडिया में हैं और इंडिया में ही आपको वर्ल्ड क्लास एजुकेशन, इंडिया में ही वर्ल्ड क्लास आपको हेल्थ केयर सिस्टम और जो भी चीजें हम फॉरेन में जा करके हम we are seeking in foreign countries कि हाँ भाई ये मिलेगा वो मिलेगा, अगर वो सारी चीजें आपको इंडिया में ही अवेलेबल हो जाएँगी तो फिर ये मूवमेंट का वजह ही नहीं होगा, तो इंटरनेशनल ट्रेड अपने आप ही कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। लोग कहेंगे जब अपने देश में सब चीजें मिल रही है तो फिर बात ही खत्म हो जाती है दूसरे देशों में जाने की। In practice, however, there will be will normally be movement of only commodities between the region and no need for intergeneration movement of productive factors. Even if there is no perfect equalization of commodity and factor prices, the differences in factor prices may be too small to prevent mobility of factors, right? In such situation, mobility of factors has no effect on prices and production. It is also theoretical possible to visualize a situation where there is only one factor movement but no movement of commodity between the two regions. ठीक है, such possibility is rare. तो वो वही बोल रहा है कि प्रैक्टिस पे देखा जाए तो एक्चुअली मूवमेंट रहती ही है, ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं कमोडिटीज एक कंट्री से दूसरी कंट्री में मूव करेंगी। अगेन वही बात आ जाती है, उसके पीछे की वजह बार बार प्राइसेस नहीं होते, उसके पीछे पीछे की कई बार वजह होती है कंट्रीज का स्पेशलाइजेशन होना। जैसे कि आपको पता होगा कि maximum time fashion, luxury, perfumes, इन सब के मामले में जो कंट्री टॉप पे जाती है वो कौन सी है, वो फ्रांस है, ठीक है। फ्रांस, इटली, ये कंट्रीज बहुत ज्यादा टॉप पे रहती है। अब क्योंकि वहां का कल्चर, वहां की चीजें ऐसी हो गई हैं कि लोग वहां पे इन्हीं चीजों को स्पेशलाइज हो चुके हैं। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा कि इंडिया में परफ्यूम्स नहीं बन रहे या यूएई में नहीं बन रहे या और पार्ट्स में नहीं बन रहे, लेकिन वर्ल्ड में सबसे ज्यादा फेमस वहां के हो गए, राइट। तो ये भी वजह बन जाती है, right. So according to factor price equalization theorem, international trade will bring about equalization in the relative and absolute return to homogeneous factors across nations. वो कह रहे हैं कि इंटरनेशनल ट्रेड क्या करता है, इक्वलाइजेशन लेके आता है कि इसमें रिलेटिव या हो गया या फिर absolute return to homogeneous factors across nations. This, that is, international trade is a result of international mobility of factors. तो जो इंटरनेशनल ट्रेड है वो किस किसका फैक्टर बन गया, जो इंटरनेशनल मोबिलिटी होती है उसका। This means that with international trade, the wages of homogeneous labor in terms of level of training, productivity and skill will be the same in all trading nations. वो क्या है कि अगर इंटरनेशनल ट्रेड होगा तो वेजेस जो है वो क्या हो जाएंगी, होमोजीनियस लेबर में सब कंट्रीज में same. Similarly, international trade will cause the return to homogeneous capital, that is in terms of same productivity and risk associated with it, will be the same in all trading nations. So thus international trade will make the same in nation A and B. Likewise, it will make a to be to be the same in nation A and nation B. Hence, both relative and absolute factor prices will be equalized. इस तरीके से ये जो थ्योरम है ये काम करती है, राइट। देखो नेक्स्ट हमारे पास क्या दे रखा है, नेक्स्ट हमारे पास और ट्रिकी सिचुएशन दे रखी है। The relative prices of commodity से X is lower in nation. मान लो कि भाई जो रिलेटिवली प्राइस है एक्स का वो एक ए नेशन है उसमें कम है than in B, because the relative price of labour W is lower in nation A as nation A specialize in the labour intensive commodity. क्योंकि जो उस कमोडिटी को बनाने वाला लेबर है वो उस देश में सस्ता है, तो उसकी वजह से उस कमोडिटी का प्राइस उस देश में सस्ता है, ठीक है। So and reduces production of commodity Y, the relative demand for labour rises causing wages W to rise. अब वो क्या कह रहा है कि and reduces its production of commodity Y, ठीक है। अब क्योंकि वाई उसको महंगा पड़ता है तो वो वाई बनाता ही नहीं है। अब वाई नहीं बनाता, ठीक है, क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट कम हो गई है, तो इसकी वजह से जो डिमांड है उसके लेबर की बढ़ जाएगी, तो वेजेस जो है बढ़ जाएगी। While the relative demand for capital falls causing interest rate R to fall. वो कह रहे हैं लेकिन जो रिलेटिव डिमांड फॉर कैपिटल है वो क्या हो जाएगा, वो फॉल कर जाएगा, क्योंकि आप काम नहीं कर रहे, तो आप काम नहीं कर रहे तो कैपिटल तो आपको रेट जो है वो कम पे मिलेगा। अब कैपिटल कम रेट पे मिलेगा तो इंटरेस्ट रेट फॉल करेगा। Contrary to it, the relative demand for capital rises in nation B. Nation B में बढ़ेगा क्योंकि वो तो कैपिटल इंटेंसिव है, तो वहां पे इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा। And the relative demand for labour falls causing wages W to fall. तो जिस कंट्री में ज्यादा प्रोडक्शन हो रही है ठीक है, एसी, तो उसके अंदर वहां पे क्या हुआ, वहां पे उसके लेबर की वेजेस कम हो गई और कैपिटल का प्राइसेस ज्यादा हो गया, और दूसरी कंट्री में उसका पूरा का पूरा उल्टा सिचुएशन आ गया। So international trade causes W to rise in nation A. International trade की वजह से ए नेशन में डब्ल्यू क्या करेगा, rise, the low wage rate nation, ठीक है, and to fall in nation B, the high wage rate nation, Canada example. Thus international trade reduces the pre-trade differences in W between the two nations. On the other hand, uh, international trade causes R to rise in nation B. International trade की वजह से क्या होगा, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बढ़ेगा, ठीक है, and to fall in nation A, जहां पे कैपिटल स्केर्स है। Therefore, as rightly pointed out by Ohlin, international trade not only tends to reduce the international difference in returns to homogeneous factors, but also bring about complete equalization in relative factor prices when all the assumptions made hold good. ठीक है, so this happens so because still the relative factor prices differ, relative commodity price, uh, prices differ, and trade continues to expand. So this expansion of trade reduces the differences in factor prices between nations. Thus, international trade keeps expanding until relative commodity prices are completely equalized. That is, factor prices become equal in both the nations. So that is your theory. तो इस तरीके से जो आपका इंटरनेशनल ट्रेड का थ्योरी है वो एस्टैब्लिश होता है।